Hello everyone, welcome to the channel Score with Deepti. Today our topic is ascending and descending order. तो सबसे पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि ascending order क्या होता है और descending order क्या होता है। Ascending order होता है बढ़ता क्रम, मीन्स छोटे से बड़े की तरफ मूव करना, वो होता है ascending order. जैसे यहाँ पर मैंने स्टेयर्स बना रखी हैं, जब हम ऐसे मूव करते हैं नीचे से ऊपर की तरफ, छोटे से बड़े की तरफ, ये one number two three four five six, one से सिक्स नंबर स्टेयर की तरफ जब हम मूव करेंगे, इट मीन्स हम बढ़ते क्रम की तरफ मूव कर रहे हैं। तो इस ऑर्डर को हम कहेंगे ascending order, छोटे से बड़ा, छोटे नंबर से बड़ा नंबर। ठीक, ऐसे ही descending order क्या होता है? Descending order होता है घटता क्रम, मीन्स बड़े से छोटे की तरफ। जैसे कि one two three four five six, six stairs हैं, हम सिक्स स्टेयर से वन पे मूव कर रहे हैं, इट मीन्स हम descending order की पोजीशन में हैं, बड़े से छोटे की तरफ मूव कर रहे हैं। तो कौन सा ऑर्डर होगा? Descending order. क्लियर? तो इससे रिलेटेड दो क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है ascending order से रिलेटेड और सेकंड क्वेश्चन है descending order से रिलेटेड। तो फर्स्ट हम करेंगे ascending order. हमें इस क्वेश्चन में कुछ नंबर्स गिवन है, इन नंबर्स को हमने छोटे से बड़े मीन्स ascending order में लिखना है। तो सबसे पहले हमारे पास कितने नंबर है काउंट कर लेते हैं, one two three four five, five number है। ठीक, तो इन फाइव नंबर में से हमने सबसे छोटा नंबर देखना है। ठीक, मैं तो ये नंबर देख लूंगी छोटा कौन सा है, लेकिन आप लोगों के लिए ये मुश्किल होगा फटाफट से चूज करना कि कौन सा नंबर छोटा है। आप कर भी लोगे, कंफ्यूजन भी हो सकती है। ठीक, तो आपका क्वेश्चन गलत ना हो तो इसके लिए हम कैसे इसको सोल्व करेंगे, सबसे पहले हम डिजिट काउंट करेंगे। तो इस क्वेश्चन में जितने भी नंबर हैं उन सबके सबसे पहले हम डिजिट काउंट कर लेंगे। One two three four, four digit है यहाँ पर फर्स्ट वाले में। सेकंड में one two three four five six, six, next four, next five, next six. अब सबसे छोटा नंबर इसमें से कौन सा होगा? सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? जो फोर डिजिट वाला नंबर है वही सबसे छोटा होगा, ठीक है ना। अब फोर डिजिट वाले नंबर कितने हैं? One and two, two number ऐसे हैं जो फोर डिजिट में है। अब ये दोनों लिखेंगे हम, लेकिन दोनों में से भी एक नंबर छोटा होगा, दोनों इक्वल तो है नहीं है, क्योंकि ये सेवन नाइन सेवन नाइन और ये वाला नंबर है नाइन सेवन नाइन सेवन। तो इन दोनों में से छोटा कैसे चूज करेंगे हम? उसके लिए हमें फर्स्ट ये वाला प्लेस हमें देखना है, ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand, thousand place को हमने देखना है।
ठीक, राइट सॉरी लेफ्ट साइड से हमें लेफ्ट साइड से फर्स्ट डिजिट को देखना है। इसमें यहाँ पर सेवन है और यहाँ पर नाइन है, तो हम किसको लेंगे? Seven nine seven nine. Seven जो है नाइन से छोटा है, ठीक, तो हम लिखेंगे सेवन नाइन सेवन नाइन। इस डिजिट को, नंबर को हम सबसे पहले लिख देंगे, सबसे छोटा नंबर हमारे पास आ गया। ठीक, नेक्स्ट अब दूसरा भी फोर डिजिट वाला ही लेंगे हम, फाइव डिजिट वाला तो इस फोर से बड़ा होगा, फोर डिजिट वाले नंबर से, तो नेक्स्ट नंबर हमारे पास होगा नाइन सेवन नाइन सेवन। इस मेथड से आप करोगे क्वेश्चन तो क्वेश्चन में आपका बिल्कुल भी रॉन्ग नहीं होगा, बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट ये फोर डिजिट वाले नंबर हमने लिख दिए, ये तो हमारा क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम देखेंगे फोर के बाद आता है फाइव डिजिट वाला, तो फाइव डिजिट वाला एक ही नंबर है, दूसरा नंबर कोई फाइव डिजिट वाला नहीं है, तो इसको एज इट इज लिख देंगे nine seven nine seven nine. ठीक, नेक्स्ट अब बचे हमारे पास सिक्स डिजिट वाले, दो नंबर जो है हमारे पास सिक्स डिजिट के हैं, इसमें से हम चूज करेंगे। हमने क्या करना है, लेफ्ट साइड से फर्स्ट डिजिट देखना है, यहाँ पर सेवन है और यहाँ पर नाइन है। ठीक, तो नाइन और सेवन दोनों में से छोटा कौन सा है, सेवन छोटा है, तो यहाँ लिख देंगे seven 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 nine nine nine. Next last में ये बचा है तो इसको एज इट इज लिख देंगे। तो ये हमारे पास कौन सा ऑर्डर आ गया, ascending order आ गया। ठीक, छोटे से बड़ा, छोटा और ये सबसे बड़ा। ठीक, नेक्स्ट है हमारे पास descending order. Descending order मैंने जैसे कि आपको समझाया, बड़े से छोटे की तरफ मूव करते हैं हम। सिक्स नंबर वाली स्टेयर पे थे और वन नंबर की तरफ हमने मूव किया, तो इट मीन सबसे बड़ा नंबर इसमें हमें चूज करना है। कौन सा नंबर चूज करना है, सबसे बड़ा सबसे पहले चूज करना है। तो इस क्वेश्चन को भी हम सेम वैसे ही सोल्व करेंगे। सबसे पहले हम डिजिट काउंट करेंगे, one two three four, four digit, one two three four five, five digit, one two three four five six, six digit, one two three four five, five digit, one two three four five six, six digit. अब सबसे बड़ा नंबर इसमें कौन सा होगा? इस क्वेश्चन में हमने सबसे छोटा देखा था, अब इस क्वेश्चन में सबसे बड़ा नंबर देखेंगे। Descending order है, सिक्स डिजिट का ये वाला नंबर है और सिक्स डिजिट का ये वाला नंबर है, ये दोनों बड़े हैं। ठीक, अब इन दोनों में से भी हमने सबसे बड़ा देखना है। ठीक, इन दोनों में से भी हमने सबसे बड़ा देखना है, इसमें से और इसमें से, इन दोनों में से सबसे बड़ा चूज करना है। जैसे कि मैंने बताया लेफ्ट साइड से फर्स्ट प्लेस देखेंगे, यहाँ पर नाइन है और यहाँ पर टू है, तो कौन सा बड़ा होगा, नाइन या टू? नाइन बड़ा होगा। ठीक है, nine is greater than two, तो इट मीन्स ये वाला नंबर जो है सबसे बड़ा नंबर है, तो इसको लिख देंगे nine eight eight nine nine nine.
सबसे बड़ा नंबर, उससे छोटा, वो भी सिक्स डिजिट का ही लिखेंगे तो ये वाला नंबर आ जाएगा two zero nine six seven six. Clear? अब ये दो नंबर तो हमारे हो गए। अब नेक्स्ट बचे हमारे पास फाइव डिजिट वाले, उससे छोटा कौन सा होगा? फाइव डिजिट वाला होगा। फोर डिजिट को सबसे लास्ट में लेंगे। तो फाइव डिजिट वाले टू नंबर है, इन दोनों में से हम बड़ा नंबर देखेंगे तो फर्स्ट प्लेस को देख लेंगे, यहाँ पर फाइव सॉरी फाइव है और यहाँ पर फोर है। फाइव और फोर में सबसे बड़ा क्या होगा? Five. Five four six four eight. Next last next इसमें आ जाएगा four three two double nine. अब लास्ट हमारे पास बचा फोर डिजिट वाला, तो ये सबसे छोटा हुआ, इसको एज इट इज लिख देंगे टू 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 टू, क्योंकि ये सिंगल नंबर है, सिंगल फोर डिजिट वाला एक ही नंबर है, तो इसको एज इट इज लिख देंगे क्योंकि फोर डिजिट वाला एक ही नंबर है। तो ये हो गया हमारा ascending एंड descending order. ये हमने क्लास फिफ्थ का मैथ स्टार्ट किया है, तो इससे रिलेटेड हम सभी टॉपिक धीरे धीरे क्लियर करेंगे। तो वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में करेंगे नेक्स्ट टॉपिक।